Namaste Dosto, स्वागत है आपका एक और शानदार और इंस्पायरिंग वीडियो में। दोस्तों, आप लोगों से एक खुशखबरी बतानी है, गुड न्यूज़ बताना है कि मुझे YouTube पर चार साल पूरे हो गए as a full time YouTuber और मुंबई में भी चार साल हो चुके हैं। 27 जून 2016 को मैं मुंबई आया था और उसके बाद से मेरी जर्नी शुरू हो गई थी यूट्यूब की। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ यूट्यूब पर चैनल बनाने के लिए क्या-क्या टॉपिक्स हैं जिनमें कंपटीशन कम है, जिनमें ग्रोथ के चांसेज है, जिनमें पैसे कमाने के चांसेज हैं। जी हाँ दोस्तों, मैंने काफ़ी सारे उतार चढ़ाव देखे हैं, काफ़ी सारे कंटेंट पे मैंने काम किया है, अलग-अलग चार पांच तरह के कंटेंट पे काम किया है और मुझे कई कंटेंट में फील हुआ कि उसमें सैचुरेशन आ जाता है एक पॉइंट पे और लगता है कि अब इसके अराउंड कंटेंट क्या बनाएं। लेकिन मैं जो टॉपिक्स आपको सजेस्ट करूंगा उनमें अनलिमिटेड आप कंटेंट बना सकते हो। अनलिमिटेड अगर नहीं बना सकते तो लॉन्ग टर्म तक आप कंटेंट बना सकते हो। तो दोस्तों, वीडियो आप लोग पूरा देखना और साथ ही साथ मैं आपको एंड में कुछ पर्सनल टिप मैं दूंगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो आप एंड तक जरूर देखना। ये हो गया वॉच टाइम बढ़ाने का फॉर्मूला। नहीं, वॉच टाइम बढ़ाने का फॉर्मूला नहीं है, आप लोग प्लीज़ एंड तक देखना क्योंकि मैंने कुछ बातें बताई हैं जो आपको आ, सुननी चाहिए, जाननी चाहिए अगर आप यूट्यूब में इंटरेस्टेड हो। ठीक है, तो फटाफट चलते हैं कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर आप चैनल्स बना सकते हो। मैं थोड़ा बहुत हिंट भी दे दूंगा और कुछ एग्जांपल्स भी बता दूंगा। सबसे पहले बात करें तो है News Channel. News Channel आपको पर्टिकुलर सा जी न्यूज़, एनडीटीवी जैसा News Channel आपको नहीं खोलना है। आपने देखा होगा यूट्यूब पर काफ़ी सारे ऐसे चैनल्स हैं जो न्यूज़ बताते हैं, जनरल न्यूज़ बताते हैं और उन पर काफ़ी सारे व्यूज़ लेके जाते हैं। और इसमें क्या होता है, इनके वीडियो डालने की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है। अगर बाद में चार पाँच महीने छः महीने के बाद अगर आपका चैनल चल जाता है तो आप अपना खुद का एक मीडिया हाउस खोल सकते हैं, लाइक न्यूज़ वाला मीडिया हाउस खोल सकते हैं और लोगों को हायर कर सकते हैं न्यूज़ बनाने के लिए और जल्दी जल्दी न्यूज़ कंटेंट डालने के लिए। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा स्कोप है न्यूज़ में, न्यूज़ कभी ख़त्म नहीं होगा। हम जब तक दुनिया रहेगी तब तक लोग न्यूज़ बनाते रहेंगे। इवन लोग ये भी न्यूज़ बनाते हैं कि इक्कीस तारीख को दुनिया ख़त्म हो जाएगी। नेक्स्ट जो है वो है Study Channel. जी हाँ, स्टडी में गाइस क्या बना सकते हैं? स्टडी में हम वो चीज़ें बना सकते हैं, या तो हम किड्स के लिए एक Study Channel बना दें, लाइक बच्चों के लिए एक स्टडी वाला चैनल हो, एजुकेशन वाला चैनल हो, स्टडी से रिलेटेड कंटेंट हो, या फिर सिक्स सेवन एट क्लास के बच्चों के लिए हो, या फिर नाइन्थ टेंथ, या फिर हायर एजुकेशन के लिए हो, या फिर बीटेक के लिए हो, बीएससी के लिए हो। तो आप एक पर्टिकुलर फील्ड ढूंढ सकते हैं कि मुझे इस तरह के फील्ड का Education Channel बनाना है, एजुकेशन कंटेंट बनाना है, और आप उस पर कंटेंट बना सकते हो। इसका फ़ायदा ये है, देखिए आप ये बोल रहे होगे कि स्टडी में भी काफ़ी सारे चैनल्स हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं आपके आसपास में देखो काफ़ी सारे टीचर्स हैं, है ना, लेकिन फिर भी हमें कोई एक ही टीचर पसंद आता है। लाइक हम बोलते हैं हमारा फेवरेट टीचर ये है। आपके स्कूल में भी काफ़ी सारे टीचर्स होते होंगे, लेकिन आपको एक ही दो टीचर पसंद आते होंगे। तो ऐसे ही आप अगर चैनल बनाते हो, आपके अंदर टीचिंग का काफ़ी अच्छा गुण है, तो अगर आप टीचिंग करते हो तो हो सकता है आपको लोग पसंद करने लगें, आपके पढ़ाने के स्टाइल को, आपके समझाने के तरीके को, तो आपको फॉलोअर्स मिलने लगेंगे, तो आपको सब्सक्राइबर्स मिलने लगेंगे और आप अपना चैनल चला सकते हो। और जो एजुकेशन है, जो स्टडी है, सदियों से चलता आ रहा है, तो ख़त्म तो होने वाला नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं Book Summaries. इसके पहले जो मैंने स्टडी बताया उससे हटके है थोड़ा, क्योंकि इसमें जो बुक्स के बारे में बताना है, जिन बुक्स के बारे में हमें समरी देनी है, वो कुछ ऐसी बुक्स हो सकती है जो मेरे यहाँ पे पीछे रखा हुआ है। जैसे ये बुक है, मैंने ये बुक पढ़ा, मुझे इसमें से क्या-क्या पॉइंट्स अच्छे लगे, इसको मैं 10 मिनट का एक वीडियो बना के मैं उसमें एक्सप्लेन कर दूंगा और जिनको भी वो पसंद आएगा वो इस बुक को परचेस करेंगे। तो आप एक तो गूगल एडसेंस से भी मोनेटाइज कर सकोगे, साथ में अमेजन अफिलिएट से भी मोनेटाइज कर सकोगे। और आप जिस भी तरह के बुक्स में आपका इंटरेस्ट है, आप नॉवेल्स पढ़ते हो, नॉवेल्स वाले आप समरीज दे सकते हो, स्टोरीज पढ़ते हो, स्टोरीज का समरीज दे सकते हो, या फिर इस तरह के बुक्स जो लाइफ हैक्स वाले बुक होते हैं, जो हमारे लाइफ में वैल्यू ऐड करते हैं, इस तरह के बुक्स का भी समरी आप करके बना सकते हो। नेक्स्ट जो है वो है Interview यानी कि Podcast. दोस्तों आपने नोटिस किया होगा कि मैं अपने चैनल पर इंटरव्यूज़ भी करता रहता हूं। तो मेरे चैनल पे इंटरव्यूज़ करने का रीज़न ये है कि मुझे सक्सेसफुल लोगों से मिलने में बड़ा मज़ा आता था, जो अपने लाइफ में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, उनसे मिल के मैं उनके साथ वीडियो करके, बातचीत करके मैं वो वीडियो पब्लिश करता हूँ अपने चैनल पे और लोगों को भी काफ़ी पसंद आता है। तो ऐसे में अगर आप भी चाहते हो कुछ इस तरह का करना तो आप भी कर सकते हो। इसका फ़ायदा आपको बहुत मिलेगा। आपको तो पहले तो सक्सेसफुल लोगों से मिलने का मौका मिलेगा, उनके थॉट प्रोसेस को जानने को मौका मिलेगा, उनके माइंडसेट के बारे में आपको जानकारियाँ मिलेंगी और आप उनके स्ट्रैटेजी को अपने लाइफ में भी यूज़ करके आप भी आगे बढ़ पाओगे, साथ में आप ऑडियंस के लिए भी अच्छा अच्छा कंटेंट ला पाओगे। लेकिन दोस्तों आप सोच रहे होगे कि यार Interview देने आएगा कौन। इसके लिए सबसे पहले तो आपको नेटवर्किंग बनानी पड़ेगी, आपको ऐसे ऐसे दोस्त बनाने पड़ेंगे जो लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे हो, यानी कि आपको भी अपने लाइफ में कुछ अच्छा करना है। तो जब आप अच्छा करना शुरू करेंगे तो ऐसे दोस्त आपको मिलते जाएंगे, ऐसे दोस्तों के साथ आप वीडियोस करना शुरू करो, फिर धीरे धीरे लोगों को अप्रोच करना चालू करो कि आ, मैं आपको अपने चैनल पर बुलाना चाहता हूँ। तो ऐसे धीरे धीरे करके आपका चैनल ग्रो होता जाएगा। नेक्स्ट जो टॉपिक है काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अगर आपने ऑनलाइन कोई भी काम किया हुआ है जो सक्सेसफुली रन कर रहा है, अभी तक रन कर रहा है और उसका फ्यूचर में भी स्कोप हो सकता है, जो भी काम आपने किया हुआ है, जैसे मान लीजिए आपने ब्लॉगिंग किया हुआ है या फिर आपने ई कॉमर्स किया हुआ है या फिर अमेजॉन पे आप कभी सेलर रहे हो या फिर अभी भी हो, तो इन सब चीज़ों के बारे में आप चैनल बना सकते हो। मेरे कहने का मतलब कि जो भी आपने ऑनलाइन काम किया है तीन चार साल या फिर इससे पहले से, और आपको उसके बारे में काफ़ी अच्छा नॉलेज है, तो आप अपने चैनल पर इन सब चीज़ों के बारे में बता सकते हो। लोग उसको ज़रूर सुनेंगे, लोग उसको ज़रूर देखेंगे और इससे आपके चैनल का ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे से होगा। गाइस जो मैं नेक्स्ट टॉपिक बताने वाला हूँ, काफ़ी ज़्यादा इसमें व्यूज़ आने के चांसेस होते हैं, काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आते हैं और आने वाले टाइम में भी इसकी डिमांड बनी रहेगी। वो है एनिमेटेड स्टोरी चैनल। जी हाँ दोस्तों, आपने बहुत सारे ऐसे वीडियोस देखे होंगे, आपने नहीं तो आपके घर में कोई बच्चे होंगे जो इस तरह के वीडियोस देखते हैं जिसमें कोई ना कोई एक स्टोरी होती है और उसमें एनिमेशन होता है। तो अगर आपके अंदर एनिमेशन से रिलेटेड कोई स्किल है तो आप उसका यूज़ करके आप स्टोरीज नरेशन करके, स्टोरी नरेट करके आप वीडियो बना सकते हो। इसमें थोड़ी टीम की भी ज़रूरत पड़ सकती है और मेहनत भी लगेगी, लेकिन व्यूज भी काफ़ी ज़्यादा आते हैं। मैं आपको एक चैनल का नाम बता देता हूँ, वो है कुकू टीवी हिंदी। तो आप वो चैनल चेकआउट करना, आपको आइडिया लग जाएगा कि मैं क्या बातें कर रहा हूँ। आप उससे इंस्पिरेशन लेके आप अपना चैनल शुरू कर सकते हो और व्यूज इसमें बहुत ही दबा के मिलेगा। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है Gardening. जी हाँ दोस्तों, आपको पता है कई लोगों को बड़ा मज़ा आता है Gardening करने में, पेड़ पौधे लगाने में। घर में ही मतलब ऐसे डेकोरेशन वाले पौधे होते हैं या फिर जो एयर प्यूरीफायर वाले पौधे होते हैं लोग लगाते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो इसके ऊपर आप वीडियोस बना सकते हो। इनमें मैं आपको कुछ चैनल सजेस्ट करूंगा, आपको वहां से आइडिया लगेगा कि आपको किस तरह का कंटेंट बनाना चाहिए। एक चैनल है बोनसाई एंड Gardening जोन, दूसरा है टेक्निकल फार्मिंग। अगर आप इन चैनल्स को देखोगे आपको अंदाज़ा लगेगा, आपको आइडिया लगेगा कि अच्छा इस तरह का कंटेंट बना सकते हैं और आपको बहुत ही मज़ा भी आ सकता है इस तरह के कंटेंट बनाने में। अगला जो है इसी से रिलेटेड है वो है Agriculture. टमाटर कैसे उगाएं, भिंडी कैसे उगाएं, इन सब चीज़ों के ऊपर आप वीडियोस बना सकते हो। या फिर कम जगह पर कम स्पेस में ज़्यादा से ज़्यादा अनाज कैसे उगा सकते हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर टिप्स वगैरह शेयर कर सकते हैं। इसके लिए आप चैनल फॉलो कर सकते हैं, इंडियन फार्मर करके एक चैनल है, दूसरा चैनल है हेलो किसान करके चैनल है। दोस्तों आप लोग सोच रहे हो कि यार लोग खेती किसानी से रिलेटेड वीडियोस कौन देखेगा, मतलब जो किसान होगा वही देखेगा, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोग सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए देखते हैं। एंटरटेनमेंट मतलब कि उनको मज़ा आता है ऐसा सारी चीज़ें देख के, भले वो अपने लाइफ में करेंगे नहीं लेकिन उसको देखते हैं, उनको अच्छा लगता है। जब आप इन चैनल्स के व्यूज़ देखेंगे आपको बहुत ही मज़ा आएगा। और मैं जो चैनल्स बता रहा हूँ इनके फ्यूचर में भी काफ़ी स्कोप है ग्रोथ के प्लस मनी के, और लोगों का इंटरेस्ट भी समय के साथ बढ़ता जाएगा। दोस्तों इसी से जुड़ता हुआ मैं एक और टॉपिक आपको सजेस्ट करना चाहूँगा, वो है Indoor Agriculture. दोस्तों काफ़ी सारे लोगों को ना आपने देखा होगा कि लोग छत पे सब्जियां उगाते हैं। छत पे मतलब ऐसा बॉक्स में मिट्टी डाल दिया और उसमें सब्जियां अलग-अलग तरह की सब्जियां उसमें बो दी और उसका देख रेख करते रहते हैं, उनको बड़ा मज़ा आता है। तो इससे रिलेटेड आप चैनल्स भी बना सकते हैं और आप अलग-अलग टेक्निक्स, अलग-अलग टिप्स एंड ट्रिक्स आप शेयर कर सकते हैं। और कैसे मतलब कम स्पेस में, वही कम स्पेस में कैसे हम बो सकते हैं और क्या-क्या चीज़ों की खेती घर में ही कर सकते हैं। इसके अराउंड अगर आप कंटेंट बनाएंगे काफ़ी अच्छा भी लगेगा और लोग उसको देखना पसंद भी करते हैं। तो आप इसके ऊपर आप सोच सकते हैं, इसके ऊपर आप चैनल बना सकते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है पेरेंटिंग। जी हाँ दोस्तों, बच्चों के साथ कैसे बिहेव करना चाहिए, छोटे से बच्चे से लेके बड़े होने तक, 10 साल, 12 साल, 15 साल तक के बच्चे के साथ कैसे बिहेव करना चाहिए, उनसे रिलेटेड लाइक उनकी स्कूलिंग कैसे करें, उनको क्या-क्या बातें सिखाएं, अगर बच्चा कहीं किसी चीज़ में, किसी गलत चीज़ों में लत लग गई है उसकी, तो कैसे उस लत को छुड़ा सकते हैं, इन सब चीज़ों से रिलेटेड आप कंटेंट बना सकते हैं अगर आपको इन सब फील्ड में नॉलेज है या फिर इस सब फील्ड में आपको इंटरेस्ट है तो। नेक्स्ट टॉपिक है आपके घर में जितने भी अप्लायंस हैं, जैसे मान लीजिए फ्रिज है, वॉशिंग मशीन है, टीवी है, कूलर है, अगर आप रिपेयरिंग में मास्टर हैं, इन सब चीज़ों के रिपेयरिंग में मास्टर हैं, तो इससे रिलेटेड आप वीडियोस बना सकते हैं। आजकल लोगों को कुछ भी होता है, कुछ भी प्रॉब्लम होता है, तुरंत यूट्यूब पे सर्च करते हैं, गूगल में सर्च करते हैं कि इसको कैसे रिपेयर करें, इसको कैसे ठीक करें। हाल ही में मेरा वाटर प्यूरीफायर ख़राब हो गया था, तो मैंने उसको सर्च किया यूट्यूब पे कि इससे रिलेटेड कोई सोल्यूशन मिल जाएगा क्या। इसके पहले मेरा इंडक्शन कुकर है वो ख़राब हो गया था, तो उसका मैं सोल्यूशन ढूंढ रहा था, तो उतने अच्छे सोल्यूशन तो नहीं मिले, इसीलिए मैंने सोचा कि यार इसमें भी काफ़ी स्कोप हो सकता है, क्योंकि अगर मैं सर्च कर रहा हूँ, काफ़ी सारे लोग हैं जो अब सर्च करेंगे, पहले नहीं करते थे लेकिन अब करेंगे, क्योंकि अब उनको इंटरनेट का मज़ा मिल चुका है। जो लोग नए नए हैं इंटरनेट पे, तो वो अब सर्चेस बढ़ेंगी। इसी तरीके से दोस्तों कार रिपेयरिंग का भी चैनल बनाया जा सकता है, कार से रिलेटेड उस पर इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं, या फिर कार से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होती है उसके ऊपर सोल्यूशन बना के हम वीडियोस बना सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं कि आपको कार रिपेयरिंग आपको आए तो ही आप चैनल बनाओगे, जिसको कार रिपेयरिंग आती है, आप आपके पहचान में कोई होगा, अगर वो कार रिपेयरिंग करता है तो किस तरीके से कर रहा है वो सब प्रोसेस को आप दिखा सकते हो, और आप वीडियोस आपके बहुत चलेंगे, क्योंकि लोगों को कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आजकल सर्च कर रहे हैं। वैसे ही बाइक रिपेयरिंग का भी चैनल बना सकते हैं। बाइक रिपेयरिंग थोड़ा सा अलग हो जाता है, कार रिपेयरिंग थोड़ा सा अलग हो जाता है। बहुत सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे इसमें, हर एक प्रॉब्लम पे आप बना सकते हो, बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे अगर आप रिसर्च करना चालू करोगे ना, आपको टॉपिक्स मिल जाएंगे। अगला जो टॉपिक है वो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है, पेट्स। जी हाँ दोस्तों, इनके खाने के बारे में, इनके केयरिंग कैसे करें, इनको नहलाए कैसे, इनके शैम्पू क्या लगते हैं, कैसे इनको ट्रेन करें, इन सब चीज़ों के बारे में आप चाहें तो चैनल बना सकते हैं। अगर आपको पेट्स में ज़्यादा इंटरेस्ट है, आपको डॉग्स में या फिर बिल्लियों में ज़्यादा इंटरेस्ट है, कई लोग हैं जिनको इन सब चीज़ों में अच्छा लगता है, प्यार आता है उनको, तो वो चाहें तो इनके ऊपर कंटेंट बना सकते हैं। और काफ़ी पॉपुलर है तो यूएस एंड ऑल जगहों पर, यूके में काफ़ी पॉपुलर है, तो इंडिया में भी धीरे धीरे लोगों को शौक चढ़ रहा है कुत्ते पालने का और बिल्लियाँ पालने का, और भी दूसरे पालतू जानवर होंगे जिनको पालने का शौक लोगों ने बनाया हुआ है। तो इसके बारे में अगर आप इसके केयर फूड के बारे में अगर आप कंटेंट बना सकते हो तो ये भी एक जो चैनल है काफ़ी इसके ग्रोथ के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। इसके अलावा दोस्तों टिकटॉक न्यूज़ आप टिकटॉक न्यूज़ के चैनल्स आप बना सकते हैं, यूट्यूब न्यूज़ के चैनल्स आप बना सकते हैं। मतलब कि आप उस चैनल पर टिकटॉक से रिलेटेड जो मसाला होंगे आप उसके बारे में आप न्यूज़ दे सकते हो। यूट्यूब न्यूज़ की बात करें तो यूट्यूब न्यूज़ देने वाले में जो चैनल सबसे पॉपुलर है वो नियॉन मैन का है। तो ऐसे ही आप अपना चैनल बना सकते हो। और इस टाइम पे अभी उतना मसाला आपको अगर नहीं मिल रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में जब आपको बड़े-बड़े क्रिएटर्स मिलेंगे तो धीरे-धीरे लोगों के बीच में लोगों के बीच में कॉन्फ्लिक्शंस होंगी, बातें होंगी, तो वो मसाला लोगों को सुनना होता है, लोगों को बहुत मज़ा आता है मसाला सुनने में। तो आप मसाला चाहे तो दे सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको सारे अपडेट्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे कि यूट्यूब से रिलेटेड आज क्या अपडेट्स आए, टिकटॉक से रिलेटेड क्या अपडेट्स आए। तो जो लोग उन सब चीज़ों में इंटरेस्टेड होंगे उस तरह का चैनल बना सकते हैं। तो ये भी एक टॉपिक हो गया। तो दोस्तों मैंने जितने भी टॉपिक्स बताए, आप इन टॉपिक्स में से जो भी एक कोई टॉपिक चुनिए जो आपके एक्सपर्टीज या फिर आपके इंटरेस्ट के साथ में या फिर आपके पर्सनालिटी के साथ में सूट हो रहा है, तो आप उसके साथ जा सकते हैं और उसके ऊपर चैनल बना के आप अच्छा खासा ग्रोथ आपको मिलेगा, आप अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो और लॉन्ग टर्म तक कंटेंट बना सकते हो। मतलब ऐसा है कि जो भी मैंने टॉपिक्स बताए इनके ऊपर लॉन्ग टर्म तक कंटेंट बनाया जा सकता है। तो दोस्तों ये तो हो गई टॉपिक्स की बात। इसके अलावा मैंने बोला था कि आपको एंड तक बने रहना है, एंड में मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा आपसे रिलेटेड। देखो दोस्तों ये तो मैंने बताया कि हाँ इन सब चीज़ों में ग्रोथ है और आप कर सकते हो, ग्रोथ है बिल्कुल है, लेकिन क्या पता आपका इनमें से किसी में इंटरेस्ट ही ना हो या फिर आपके स्किल से कोई मैच ही ना कर रहा हो इन टॉपिक्स में से। तो इसका मतलब ये नहीं ना कि आप चैनल नहीं बना सकते, बना सकते हो। अगर आपका रोस्टिंग करने का मन कर रहा है तो आप रोस्टिंग कर सकते हो, आपका कॉमेडी करने का मन कर रहा है तो कॉमेडी कर सकते हो, जो भी आपका मन करता है, जो भी आपका पैशन है, डांस करने का मन करता है तो आप डांस कर सकते हो। इन सब चीज़ों के ऊपर भी आप चैनल बना सकते हो, मैं उसके लिए मना नहीं कर रहा हूँ। यानी कि आप अपने इंटरेस्ट के साथ में जा सकते हैं, जरूरी नहीं कि सिर्फ आप इन्हीं पंद्रह टॉपिक्स में से जो भी मैंने टॉपिक्स बताए इन्हीं में से आप सेलेक्ट करो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक जरूर करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में। साथ ही साथ अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस लाता रहता हूँ और साथ में इंस्पायरिंग लोगों का इंटरव्यूज भी करता रहता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और इंस्पायरिंग वीडियो में। तब तक के लिए आप जहां भी रहो मचाते रहो।